नमस्कार दोस्तों welcome to a brand new video मैं हूं अमन बलूनी, आपका दोस्त एंड आप देख रहे हैं Auto Models. अब video के टाइटल से और थंबनेल से आप समझ गए होंगे कि आज हम किसकी बात करने जा रहे हैं। देखिए, मैं हूं ओनर TVS Raider 125 का एंड अब इसको इतने लंबे समय से यूज कर रहा हूं, 5000 किलोमीटर तक चला चुका हूं, तो मुझको इसकी अच्छाइयां और बुराइयां सब पता लग चुकी हैं और वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। क्योंकि देखिए, हॉट सेलिंग बाइक है, लेकिन जब एक बंदा लंबे टर्म तक यूज करता है किसी प्रोडक्ट को, किसी व्हीकल को, तब वो ज्यादा अच्छे से बता पाता है कि इसमें एक्चुअली दिक्कत क्या है। एंड सिंस मैं एक ओनर हूँ इसका एंड मेरी डेली Commuter के तौर पे इसको यूज करता हूँ, तो मैं आपको आज सब कुछ बताऊंगा, पूरा इसका जांच पड़ताल आपको आज प्रोवाइड कर दूंगा, तो video को देखते रहना। शुरुआत मैं करूंगा प्रॉब्लम से, क्योंकि वो आपका हक है उसको जानना। सबसे पहली प्रॉब्लम है, इधर देख लो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो इसकी सबसे बुरी बात पता है क्या है कि ये इनएक्यूरेट है। अभी देखो यहाँ पर आपको फ्यूल कितना दिखा रहा है, इसमें मैंने अभी कुछ दिन पहले ही फ्यूल भराया है और उसके बावजूद ये इतना जल्दी ड्रॉप होता है। अभी ये देखना, मैं कुछ चलाऊंगा भी तो उसको फिर ये ड्रॉप हो जाएगा, फिर ये ब्लिंक करने लग जाएगा और ट्रिप एफ इतनी जल्दी चल जाती है कि बंदा कंफ्यूज हो जाता है कि यार गाड़ी में तेल है तो, फिर टंकी खोल के देखता है तो तेल होता है, लेकिन यहाँ पर कुछ दिक्कत ही है। दूसरा, ये गियर शिफ्टिंग वाले उसमें प्रॉब्लम है। अगर कोई न्यूबी इस गाड़ी को लेने की सोच रहा है और उसको लगता है कि मैं गियर शिफ्टिंग देख के इसको चला लूंगा, तो उसकी ये सबसे बड़ी गलती है कि वो ऐसा सोच रहा है, because ये काफी ज्यादा इनएक्यूरेट है। कहीं कहीं पे तो खाली जीरो दिखाता रहता है। जो इसके यहाँ पर आप ट्रिप वाले बटन भी देख रहे होंगे, ये ये एक बार चलना बंद हो गए थे, तो मैं TVS गया था, उनके पास इसका कोई सोल्यूशन नहीं था एंड उसके कुछ दिन बाद अचानक से वो ठीक भी हो गए चलना, मतलब पता नहीं क्या चल रहा था। तो देखो ब्राइटनेस तो इसकी बहुत अच्छी है, उसमें कोई डाउट नहीं है, धूप कड़ी से कड़ी है उसमें भी दिख जाएगा आपको, लेकिन जो दिख रहा है यार वही इनएक्यूरेट है, तो फिर क्या ही फायदा है इसका। तो सबसे बड़ी दिक्कत मुझे इसकी यही लगती है। अब दूसरी इसकी प्रॉब्लम क्या है, देखो कई लोगों को प्रॉब्लम नहीं लगेगी इस बाइक में, लेकिन मुझे लगती है इसकी फिट एंड फिनिश जो है। अब ये जो इसका प्लास्टिक है ना, बड़ा ही मतलब चीप टाइप का मुझे फील हुआ और बीच में ये पैनल ना हल्का सा बाहर को निकल गया था। अब हुआ क्या, मैं इसको TVS लेके गया, TVS वाले मतलब लिटरली पता नहीं क्या सर्विस है। देखो मैं खुले में बोलूंगा यार मेरी बाइक है तो मैं तो बताऊंगा कि वो बोलते हैं सर हमारे पास इसका नट नहीं है, एक्चुअली जब आप सर्विस कराओगे तब हम कर देंगे। अच्छा, सर्विस से पहले मैं गटगट गटगट उसकी आवाज सुनते हुए गाड़ी चलाऊं, दिमाग खराब हो गया था यार। उसके बाद जब सर्विस हुई, सेकंड सर्विस हुई थी, तब उन्होंने जाके इसको ठीक किया। उससे पहले उन्होंने दे वर like कि यार we don't know man, you just go, ऐसे टाइप का एटीट्यूड थोड़ा सा मुझको उनका लगा। तो ये एक उनकी प्रॉब्लम है। फिट एंड फिनिश, जैसे नीचे की तरफ भी ये कभी कभी आपको जो है आवाज करेगा। एंड बाकी इसका जो ये लेग गार्ड है, एज सच वैसे इसकी प्रॉब्लम नहीं है, छोटा सा है, बड़ा देना चाहिए था मेरे हिसाब से। तो पीछे की तरफ भी आपको एक फिट एंड फिनिश का दिखा देता हूँ, इधर आ जाओ, लाइव ही दिखा दूंगा आपको। यहाँ पर देख लो आप किस तरीके से यहाँ पर गैप है पैनल में, है ना, ये ऊपर की तरफ होना चाहिए ऐसे चिपका हुआ। अगर इस तरफ से आप देखोगे यहाँ पर भी आपको इसी तरह से मिलेगा। तो ये थोड़ा प्लास्टिक्स की क्वालिटी बेकार है, जब गड्ढों वड्ढों से जाते हो तो ये पट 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 ये मतलब ऐसे ऐसे हिलता है और इसकी आवाज आपको सुनाई देगी। तो वो चीजें थोड़ी इसमें डिस्टर्बिंग हैं, लेकिन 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 ये बाइक फिर भी बहुत बढ़िया है। प्रॉब्लम्स तो देखो हैं, अब अच्छी चीजें बताता हूँ इसके बारे में। अच्छी चीजों से पहले आपको बता दूं कि इस बाइक पे यार लॉन्ग ट्रिप करने वाले हम बहुत जल्दी, दो बंदे जाएंगे इसके ऊपर काफी लंबा, उससे आपको अपडेट्स देंगे हम कि किस तरीके की performance दे रही है। तो अगर आपको उन व्लॉग्स को मिस नहीं करना है तो चैनल को आप अभी से subscribe कर दो, क्योंकि काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है एंड काफी मजा भी उनमें आने वाला है। तो शुरुआत करता हूँ, इसकी सबसे पहली अच्छी बात है इसका mileage. जिस लुक्स के साथ ये आती है ना, इतने स्पोर्टी लुक्स के साथ mileage आपको इतना तगड़ा देती है। मैंने इसमें टैंक टू टैंक, जो मतलब एक्सट्रीम टैंक टू टैंक 66 का mileage जब गाड़ी दब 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 बंद हो गई थी। हालाँकि अगर मैं वैसा नहीं चलाता हूँ, तब मैं इसमें आराम से अट्ठावन से साठ का mileage निकाल देता हूँ एंड फिर भी उसमें रिजर्व में थोड़ा पेट्रोल रहता है। तो mileage इसका सबसे बड़ा फीचर मुझे लगता है, जो सबसे बड़ा मस्त फीचर है, इसमें जो आपको उपलब्ध कराया गया है इन लुक्स के साथ। दूसरी सबसे बढ़िया बात है इसका एग्जॉस्ट नोट जो मन करता रहता है, गाड़ी चलाते ही रहो। सुना देता हूँ आपको। कुछ ज़्यादा ही क्लासी सा इसका एग्जॉस्ट नोट है, जिसकी वजह से आपको मन करता है कि यार ये रास्ते खत्म ना हो कभी। तीसरी सबसे बढ़िया चीज़ है इसका हेडलैम्प। अब हेडलैम्प इसका चाहे हाई बीम लो बीम दोनों की बात कर लो भाई, बहुत ही ज़्यादा अच्छा थ्रो है इनका। मतलब मेरे को अंधेरे से अंधेरे वाले रास्ते में आज तक इसको हाई बीम पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, इतना क्लासी इसका थ्रो मिल जाता है। अगली सबसे अच्छी चीज़ क्या है इसके बारे में, इसका performance. चाहे सिटी की बात कर लो, सिटी में बहुत ईजी टू मैन्यूवर है, इतनी लाइट बाइक है, आप एक पॉइंट पे भी ऐसा महसूस नहीं करोगे कि that you are out of control. अगर हाईवेज की बात करें तो हाईवेज पे रिसेंटली अभी इसको हम ले गए थे, दो बंदे बैठ के, अच्छे खासे तगड़े बंदे बैठ के गए थे, उसमें भी सौ की स्पीड पे बढ़िया चल रही थी एंड फ्यूल एफिशिएंसी भी वहाँ इसने अच्छी निकाल के दी थी। बाकी आपको बता दूँ कि पावर डिलीवरी वगैरह में इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ऑफकोर्स आपको इसमें दो मोड मिलते हैं, इको एंड पावर। उसमें जो डिफरेंस आपको मिलता है ना performance का, उन्नीस बीस का मैं बोलूँगा, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत महसूस आप उसको कर सकते हो। इको मोड में जो इसकी पावर है अच्छी खासी है, you will never feel कि यार अंडर पावर्ड है, मुझे पावर मोड में करना पड़ेगा। हाईवेज के ऊपर जरूर आप इसको पावर मोड पे ही चलाएँगे, लेकिन अदरवाइज इको मोड में सफिशिएंट पावर है। ऐसे गंदे रस्तों में चाहे आप ले जा लो, चाहे आप सिटी में ही अच्छा खासा इसको रेव करके चलाओ, चाहे माउंटेन्स पे ले जाओ, इको मोड में आपका काम हो जाएगा। हालाँकि अगर आपको इंजन पे ज्यादा स्ट्रेस नहीं देना है तो आप पावर मोड में इसको चलाइएगा। अगला इसका अच्छा पॉइंट जो है वो है इसकी ब्रेकिंग। देखिए पहले मैं ब्रेकिंग को इसके नेगेटिव्स में डालने वाला था, लेकिन पॉजिटिव्स में अब इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि जो इसका नया वेरिएंट आ रहा है उसके अंदर आपको एबीएस मिल जा रहा है। ये विदाउट एबीएस वाली है, जब ये लॉन्च हुई थी उस समय मैंने परचेज करी थी दिसंबर 21 के अराउंड। एंड आपको मैं बता दूँ कि ब्रेकिंग इसकी अच्छी है बिना एबीएस के भी, लेकिन एबीएस की रिक्वायरमेंट मुझे अभी तक एक बार महसूस हुई जब मैंने काफी टाइम के बाद बाइक को ले गया था एंड बारिश हो रही थी, वहाँ पर सडन ब्रेकिंग करनी पड़ गई क्योंकि एक जानवर आ गया था सामने एंड उसमें पीछे का टायर थोड़ा स्किड हो गया था। तो वहाँ पर मुझे लगा कि एबीएस की गुंजाइश है और आपको मिलना चाहिए एंड आप TVS आपको प्रोवाइड कर रहा है अपने नए वेरिएंट में, तो हैट्स ऑफ, नो वरीज। सबसे लास्ट और सबसे बढ़िया पॉजिटिव इसका है इसके लुक्स। आप लुक्स देख लो कितने शानदार हैं, किसी भी एंगल से लगती नहीं है कि ये Commuter Bike है। आपको पूरा स्पोर्टी फील देती है एंड स्पोर्टी फील के साथ आपको ये mileage देती है Commuter segment की बाइक का। हालाँकि सेगमेंट तो सेम ही है इसका Commuter वाला, लेकिन आपको mileage बहुत अच्छा दे देगी। तो इसका A M C SAT score क्या है? ए एम सी सैट बोले तो auto models customer satisfaction points. Me being a consumer customer of TVS Raider 125, मैं इसको रेट करूँगा 4.75 out of 5 because I am very satisfied. हाँ प्रॉब्लम्स आती हैं लेकिन इंसान झेल लेता है, आदत बना लेता है जीने की, एंड मैं ज़्यादा चुल नहीं पालता चीज़ों के बारे में, तो मेरे को ये परफेक्ट है। मैं आपको भी ये रिकमेंड करूंगा, स्पेशली अगर कोई स्टूडेंट है, किसी का कम बजट है, जो बाद में मेंटेनेंस कम चाहते हैं, सिटी के अंदर चलानी है, इवन हाईवेज पे कभी कभी, इवन पहाड़ों में कभी कभी, कोई दिक्कत नहीं यार, आपका बजट कम है, बिल्कुल इसकी तरफ चले जाओ। I don't think you will ever regret buying this two wheeler. उम्मीद करता हूँ आपको ये video पसंद आया होगा।
आपको मज़ा आया होगा, काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा इस बाइक के बारे में। अपने व्यूज़ हमारे साथ शेयर जरूर कीजिएगा कमेंट्स में, एंड अगर ऐसी और वीडियोज़ आपको देखनी है तो subscribe करना मत भूलिएगा Auto Models को। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।